How are you all? This is Rupinder and welcome to my channel life skill with Rupinder. आज हम बात करें एक ऐसी चीज़ कि अगर आप बुढ़ापे तक ना तो आपकी हड्डियाँ दर्द होंगी, ना आपके शरीर में कमज़ोरी आएगी। मैं बात कर रही हूँ आज गोंद की। अगर आपको कहीं भी बॉडी में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द है, पीठ में दर्द है, या कोई भी जैसे कई बोलते हैं मोढों में दर्द है, शोल्डर्स में दर्द, एल्बो में दर्द, अगर आपको शरीर में कहीं भी दर्द रहता है तो आपको गोंद ज़रूर खानी चाहिए। गोंद खाने से किसी भी तरीके के दर्द में बहुत ही आराम मिलता है। और अगर आपके घुटनों में ग्रीस ख़त्म हो गई है, कई बार डॉक्टर बोलते हैं ना आपके घुटनों में आवाज़ आ रही है, उसमें ग्रीस ख़त्म हो गई है, वो भी आपको गोंद को खाने से दोबारा से ठीक हो जाएगी। अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपको किसी भी तरीके की कमज़ोरी है शरीर में, मतलब आप थके हुए रहते हैं, या आपको आपने अभी डिलीवरी करी है, मतलब आपने बेबी को बर्थ दिया है, या आप लैक्टेटिंग मदर हैं, तब भी आपको गोंद को ज़रूर लेना चाहिए। आपने देखा होगा जो हमारी नानी दादीज़ होती हैं वो हमेशा हमें गोंद के लड्डू बना के खिलाती हैं, या किसी भी फॉर्म में बोलती हैं आपको गोंद लेना चाहिए। वो क्यों? क्योंकि आफ्टर डिलीवरी शरीर में इतना ज़्यादा ब्लड का लॉस हो जाता है और इतनी कमज़ोरी आ जाती है ना, उसको ओवरकम करने के लिए गोंद बहुत ही हेल्दी चीज़ है। वो लेंगे तो आपको जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं, जो मतलब बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनको लैक्टेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही साथ जितनी भी डिलीवरी के बाद वीकनेस आ जाती है उसको भी आप जल्दी से ओवरकम कर पाएंगे। ये बहुत ही हेल्दी चीज़ है GOND. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप चाहते हैं आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट, ग्लोइंग और हर समय हाइड्रेटेड रहे, तब भी आपको गोंद को ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए, क्योंकि गोंद लेने से आपकी स्किन की इवन टोन होती है, जितने भी रिंकल्स फाइन लाइन है वो सब आपके चले जाएंगे अगर आप गोंद को लेंगे। GOND is really good for your skin also. Another very important, अगर आपको डाइजेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपको गैस की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, या आपको खट्टे डकार बहुत ज़्यादा आते हैं, उसके लिए भी गोंद बहुत ही अच्छी चीज़ है। अनदर, अगर आपको पीरियड्स आपके बहुत इरेगुलर है, मतलब आपको पीरियड्स में बहुत क्रैम्प्स आते हैं, या पीरियड्स की साइकिल आपकी इवन नहीं है, या आपको कम आते हैं या बहुत ज़्यादा आते हैं, मतलब आपको हार्मोनल डिस मतलब डिसबैलेंस है, मतलब ज़्यादा कभी कम, कोई मतलब रेगुलरिटी नहीं है, तब भी आपको गोंद को ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए, क्योंकि इसको लेने से आपकी हार्मोनल डिसबैलेंस भी ठीक हो जाएगा।
साथ ही साथ अगर आपका इम्यूनिटी बहुत लो है, मेटाबॉलिज्म आपका बहुत स्लो है, इस केस में भी आपको बहुत अच्छी हेल्प मिलेगी। अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम है या कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, उसके लिए भी GOND जो है very effective, it help in reducing the BP and cholesterol को भी मैनेज करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब हम बात करेंगे कि आपको GOND लेना कैसे है। बेसिकली जो GOND है ना, इसकी तासीर होती है ठंडी, तो अगर आपको गर्मियों में लेना है तो आप इसको एक से दो चम्मच एक कप पानी में रात को भिगो के रख दीजिए। सुबह आप इसको शरबत में या कैसे भी डाल करके ले सकते हैं, क्योंकि एक स्लाइमी सा लिक्विड बन जाता है। अगर आप इसे विंटर्स में ले रहे हैं तो आप इसको ड्राई फ्रूट्स के साथ लेंगे, जैसे ड्राई फ्रूट लड्डू बनते हैं ना, उसमें डाल करके आप ले सकते हैं। या फिर आपको गर्म दूध कीजिए, उसमें आपको अच्छे से ये जो भीगा हुआ आपने GOND लिया है, भीगा हुआ GOND डाल देंगे गर्म दूध में, और आप उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसे बादाम, अखरोट या जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद है उसके साथ मिला के लीजिए। आपको ड्राई फ्रूट के साथ इसलिए लेना है विंटर्स में क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है। जब आप ड्राई फ्रूट्स के साथ लोगे तो वो बैलेंस हो जाएगा। ठंडी में लेने के लिए बेटर है ऑप्शन विद ड्राई फ्रूट्स। गर्मियों में आप कैसे भी ले सकते हैं, चाहे शरबत के।